वो rate of analysis का part 2 video है इसमें कुछ हाज नुमेरिकल देखेंगे rate of analysis इसमें हम कॉस्टिंग का इसमें देखेंगे कि जो previous year में questions आये हैं हमारे SSCJ में इसका हम क्या करेंगे आज question को बनाएंगे और लगाएंगे ठीक है चलते हैं पहला question एक concrete road 100,000 meter long friends यहाँ पर 1000 meter है हमाने मान लीजे concrete का length है जो 1000 meter लंबा है ऐसे फ्रेंटर चलता जाएगा आगे क्यों ठीक and 8 meter wide this is the 8 meter wide and 50 cm thick over the sub-base इस sub-base है फ्रेंटर बेस है इसके उपर हमारा क्या है इसकी जो थिकनेस है वो हमारी 50 cm है and 10 cm thick now gravel level मान लीजे एक gravel layer का thickness है इसको हम कितना माने 50 cm माने the cubic content of concrete 1 to 4 इसमें जो concrete का ratio है 1 to 4 का है जिसका यह हमारा PCC किया गया है the concrete content of the concrete the cubic content of the concrete 1 to 4 further road contractions हमें निकालना है कि कितना cubic content of concrete लगेगा जिसका 1 to 4 क्या है इसका ratio है ठीक है friends हमें क्यों भी content of concrete निकालना है simple हमें यह नहीं निकालना है कि हमें कितना cement लगेगा कितना aggregate लगेगा हमें यह नहीं निकालना है सिर्फ total of concrete कितना हमें करना है इसको बनाने के लिए उतना हम निकालेंगे तो friends simple सा इसमें फंडा लगेगा आप क्या करिए thousand eight to point यह गुडा कर दीजी आपका answer आजाएगा 1200 आएगा friends इसका सिम्पल सा इसमें क्या होगा क्यों भी content of concrete पूछा है आपका इसमें इसके अलावा यदि आपका पूछ लिया होता कि सिमेन की कितनी मात्रा होगी इसको बनाने के लिए तो हम वहां पे अपना drive volume का weight volume का concept लगाते हैं ठीक है जलते हम दूसरा दूसरा है एक concrete cement concrete road 1000 meter long 1000 meter long यह चलता जाएगा आगे क्यों आप 8 meter wide इसकी जो wide यह 8 meter है यहां से यहां तक friends यहां से यहां तक यह क्या है 8 meter है और इसकी जो ठीकनेस है friends उप पॉइंट 15 meter मान लिजे यह तो 50 cm मान लिजे जो दिया है और इसका जो सबेस का ठीकनेस 10 cm है पूछा है the box cuttings of the root crushed box cutting क्या होता friends उसके बारे हम निकलेंगे box cutting पूछा है सबसे पहले total quantity हम निकालें कितना होगा total quantity 2000 8 into 1.5 यह हमारा concrete का उपर का हो गया हम नीचे क्या हुआ gravel का दिया गया है gravel को मैट कर लेंगे 1000 8.01 यह friends किसके लिए है यह हमारा concrete के लिए है यह gravel के लिए है जो 10 cm यह हमारा friends करना आएगा 1022 यह friends आएगा 800 तो टोटल कितना होगा 2000 meter q यह हमारा total quantity आगया अब इसमें हम क्या करेंगे cutting करेंगे तो cut volume क्या होगा जो friends हमारा cut volume होगा इसको भी range कर देता हूं यह जो cut volume होगा होगा friends total quantity यह जो total volume कितना हम निकाले meter cube total volume upon 4 देखिए एप्रोक्स हमें से मान लेगे जिसे में एक paper box बनाना होता है तो हम क्या करते है 1,2,3 and 4 बागो में cut कर देते हैं जिसके वज़ा से हमारा एक का box cutting का है एक road का format का तयार हो जाता है box cutting का तो हम 4 बागो में इसको divide कर दिए total volume कितना है 2000 by 4 यानि यह हमारा 500 आएगा friends इसकी value हमारी क्या होगी 500 होगी meter cube अब निकालेंगे box cutting तो क्या करेंगे total quantity में से cut volume तो घटा देंगे cut volume cut volume को घटा देंगे तो 2000-500 equal to friends 15W0 meter cube यानि यह answer हमारा counts है B this is दुमाई correct answer B cut volume इसको concept जो हमारा box बनते है cut box मतलब box बनाय जाते है उसको कार्ट के हमारी मान लेजिए septic tank से formation of the septic tank जो friends कितना है 100 meter thick brick lining की जा रही है और उसका जो dimension है friends हो है 5 किसकी septic tank की 5 मान लेजिए हमारे लेंथ मान लेजिए जो इसमें सबसे बड़ा है इस form क्या मान ले length मान लेते है friends यहां तो 5 meter का लेंथ है friends 3 cm का यह है और 1.5 cm क्या है इसकी left यहां माने तो friends 5 A है नीचे मान रहे है हमारे तीन यह है friends 1.5 यहां पर है 1.5 फ्रेंश है ठीक है meter all dimensional meters आप पूछा friends अमें लाइनिंग करना है कितना 100 mm thick का इस पर हमें कोई लाइनिंग करना होगा friends किसी चीज की मान लेजिए lining करना है इसको cement की lining करिए motor की lining करिए line cement की lining करिए यानि इस पर थोड़ा सा leap लगाना है तो उसके लिए हमें निकालना है कि इतना रूपए है lining कराने का तो बताईए कि आप कितना कास्ट लगेगा इसको lining कराने के लिए चीज़ है हम कल्कूलेशन करते है सबसे यह हम देखते है कि जो rate of the lining इसकी जो dimension of race यहां पर भी lining होगा round में भी इस सत्ह पर यह जो नीचे का सत्ह इतना यहां भी lining होगा इसकी dimension क्या है इसकी dimension वही यानि 5 x 10 अब हम volume मानते 3 volume पहले फ्रेंस इस जो नीचे की volume है ठीक है यानि फ्रेंस एक इसका volume मानन लेते है A3 अब एक दिवाल का volume A1 इसकी area A2 मान लेते हैं हम पहले A1 की calculation करते हैं तो A1 क्या हो जाएगा 5 x 1.5 x 2 2 कहां से फ्रेंस एक दिवाल तो ही है दूसरी दिवाल हमारी है यहां पर दो हमारा फ्रेंस दो दिवाल है एक एक साइट की फ्रेंस एक दिवाल होगा एक यह होगा इसको गुड़ा कर देंगे तो 10 यानि फ्रेंस 15 आजाएगा मीटर स्क्वार ठीक है यानि 5 दूना 10 और 1.5 में 50 अब A2 निकालेंगे फ्रेंस A2 मारा क्या होगा 3 x 1.5 x 2 15 दूना 30 फ्रेंस और उसके अतिंतर का 9 मीटर स्क्वार ठीक है अब हमारी एक नीचे वाला सत्ता बचया फ्रेंस यहां अभी दू होगा एक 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 ए यानि फ्रेंस यह A2 भी तो एक यहां का एरिया होगा इसलिए आप मल्टिपल 2 करें और A1 एक इधर का होगा फ्रेंस एक इधर का होगा लाइनिंग करने के लिए अंदर सत्ता पर लाइनिंग करने के लिए इसलिए हमने का गया फ्रेंस अब जो तीसरा है फ्रेंस वह A3 क्या है नीचे वाला सर्फिस हो नीचे वाली सर्फिस के एरिया कितना होगी फ्रेंस 5 इंटो 3 यानि आपका 50 आप फ्रेंस टोटल आप जोड़ दीजिए टोटल एरिया तो A1 A2 A3 कितना होगा फ्रेंस 15 15 और 9 यानि 39 A1 के मंग 39 मीटर स्क्राइब ठीक है फ्रेंस आप देखे जो कास्ट यह कितना है 200 पर स्क्राइब मीटर इंपोर्टेंट फ्रेंस आपको कास्ट देखना है तो आपको मीटर स्क्राइब दिया आप एरिया सही निकाले हैं आपक्या करेंगे 200 रूपए पर इसकम मीटर का लाइनिंग रेट दे रहे हैं तो इसका मंटीपल कर देंगे तो आपको टोटल कास्ट मिल जाएगा अब तोटल कास्ट निकाल लीजिए ज्यानि तो फ्रेंट्स इसमें आपका इंसर कौन सा मेंज कर रहा है तो के चलते हैं देखते हैं अगला क्वेश्चन है दा लेंथ हैं वीप्थ एंड हाइट अप दा वाल अब क्या करना है इसको हमें बनवाने के लिए इस ब्रिक वाल को बनवाने के लिए हमें कितना रुपया देना पड़ेगा जबकि इसको बनाने के लिए 300-320 रुपय प्रति क्यूमें दर से हमें रुपया प्यामेंट करना पड़ेगा सबसे पहले हम क्या करते हैं फ्रेंज हम बोलूम निकाल लेते हैं वाल का बोलूम ओफ वाल तो फ्रेंज क्या होगा इसके लेंद बीफ इन्टू हाइट यानि आठ सो को हम 800 सेंटीमेटर है तो इसको आठ मीटर लिख सकते हैं 500 सेंटीमेटर को 5 मीटर और 50 सेंटीमेटर प्रेंट फाइब तो गुड़ा करते हैं आठ पंजा चालीज पांचोग वीश तो ट्वंटीमेटर आ जाएगा फ्रेंज मीटर क्यू में फ्रेंज क्या करिए बात तीसो पर मीटर क्यू के रुपया आप देन पेमेंट कर रहे हैं तो क्यों काट दीजिए तो हमारा चौसट डबल जीरो रू इसकी जो हाइट है फ्रेंट है लेंट है इसको प्लास्टर करवाना है तो हमें इसको प्लास्टर करवाना है तो हमें कितना क्वान्टिटी लगेगा इसमें क्वान्टिटी पूछा प्रेंट यह नहीं पूछा कितना सिमेंट लगाएगा प्लास्टर करनी है तो हम क्या करेंगी इसकी एरिया निकाल लेंगे सर्फेस एरिया तो उनों साइट सी ठीक है तो एरिया निकालने करें फ्रेंज हम क्या करते हैं दोनों सब्सक्रा की एरिया यह यह इसका फ्रेंज छे है यह यह फ्रेंज आपका 6 था यह 4 था 6 इंटू 4 ट्वंटिफॉर यह 6 आद यह 4 फ्रेंगं तो 4 एंटू 2 क्याओकि उस सता भी आप प्लाआस्टरिंग करते हैं दोनों सत्ता ने से इधर आप प्लास्टर हो रहा क्याएं उससे इधर भी तो प्लास्टर furry और 44 meter स्कार्ञ इसका एंसर वे भी आगा इधर हमारे क्या है यह दिवाल से लगा हुआ है इधर भी दिवाल से लगा हुआ है यह उपर भी हमारा दिवाल पर लगा हुआ है यानि इदर में प्लेस्टर नहीं करेंगे, सिर्फ हमें दो साइट प्लास्टर करना पड़ेगा, एक फ्रेंट इस साइड और एक इसके अपोजिट साइट जोगों यहां पर फ्रेंट दो साइट प्लास्टर होगा, फ्रेंट प advertise होगा फडला इदर होगा, august from face Reason 2. और इसकी डाइमेंशन क्या है यह इसकी डाइमेंशन जो है वह है 3 सेंटी 3 मीटर और 2 मीटर ठीक है और इसकी जो ठीकनेस है वह है 600 ठीक है यहाँ पर जो देब्थ है इसकी हो कितना है फ्रेंशन 600 मीटर में हम इसका क्या है फ्रेंशन सिंपल से बॉल्म निकाल लेते हैं बॉल्म क्या होगा फ्रेंशन बॉल्म एरिया यहीं 3 x 2 x 2.6 तो हमारा क्या हो जाएगा फ्रेंशन 3.6 मीटर क्यूब अब हमें क्वांटिटी न कर रहे हैं कंक्रेटिंग वर में हम जो हमारा भी आप ड्राइव होता है फ्रेंशन 1.53 भी आप नेट होता है फ्रेंशन बहुत जगह किताबों में बी नेट को या बॉल्म आफ वेट बोलते हैं हमारा गीला मोटार और भी आप ड्राइव को यानि भी ड्राइव बोलते हैं तो हमने यहां पर बीनेट को क्योंकि हमें बॉलूम इसी में तो पोर करना है कंक्रीट का जो इतना दिया हुआ है इसलिए हम बीनेट हमेशा यूज करते हैं तो हमें अब भी ड्राही निकालना है तो हम क्या करेंगे 1.53 और उसके बाद यहां पर 3.3 का गुड़ा कर देंगे यह हमारा बीनेट में क्यूबिक में आ गया अब हमें पॉंटिटी आप कोर्स एग्रिगेट निकालना है तो हम क्या करेंगे इसको 1.53 into 3.3 और कोर्स एग्रि पॉड़ा कर देंगे 4,2,6,1,7 आप इसको काल्कुलेशन करेंगे तो आपका 3.15 आएगा ठीक है क्यूबिक इतना कोर्स एग्रिगेट का रिक्वार्ड होगा आप देख लीजिए एंसर कौन सा है सी मैच कर रहा है ठीक है अगला चलता हूं काल्कुलेट कॉस्ट आप मेटर लौंर इह हमारा फंस फॉर मेटरLONG वाल है ठीक और शाड़े 3 मीटर है और फिर म ALL सकी है और करना होगा काश्ट में कितना प्लास्टर के घखने से अब जब कि प्लास्टर की थीखनेस नहीं दींद्स क्यों है इसलिए इसलिए क्वांटिटी नहीं पूछा है कि दोनों तरह plastering करवाया है तो करवाना है और 12 रूपई के दर से मीटर स्क्वार के दर से payment कर रहे हैं तो पताए कितना payment करना पड़ेगा तो हमें simple सा यह है कि हम दोनों तरह का क्या की निकाल लेते हैं इस तरह की area निकाल ले और इसके दोनों ये इस तरह का area निकाल ले यानि हमरी जो area होगी friends हो क्या होगी चार इंटू साड़े तीन फ्रेंस और दोनों साइट का फ्रेंस इसका multiple करेंगे तो आपका आएगा चार साड़े तीन इंटू दो फ्रेंस आपका 28 मेटर स्क्वार आप पेमेंट 12 रूपई के दर से करना है तो हमारी जो कॉस्ट आएगी friends वाजे 28 इंटू 12 रूपई ठीके फ्रेंस रूपई हमें क्या करना पड़ेगा पेमेंट करना पड़ेगा ये हमारा एंसर है यानि हमारा जो एंसर रूपई होगी है हम अगला कॉस्टन तैह है जो थिकनेस भी डेदने से प्लेस यहां प्रेंस यह केड diff intent 12 mm यादि प्लेस थिकने से 12 mm ठीकनेस ठीकने Canal थेखनेस थीकनेस अब हम क्या करेंगे सबसे पहले बॉलूम निकालने हैं दोनों साइट की बॉलूम निकाल लेजिए इधर का इस तरह एरिया निकाल लेजिए एनेट क्या होगा फ्रेंस पांच साड़े तीन दोनों तरह आपको प्लास्टर करवाना है तो कितना होगा फांधूनी 10 यानि 35 मिघर क्यों अर्यसक्रेंस क्यों कि हम आपर फ्रेंस तो इनने दोनों radiwalvers कराना है plaster योगि इधर तमारा वस किसी wall से पूटिन होगा और किसी wall से होगा या तो किसी column से connect होगा अमें plaster इधर कराना है और इधर कराना है तो इस side के area हम क्या करेंगे पांच इंटू साड़े तीन बोस साइड यानि दो पांदू ने दस और 35 मीटर स्कार और फ्रेंज कितना इसका थिकनिस है पॉइंट और बारा यानि पॉइंट 0 पॉइंट 012 मीटर आप फ्रेंज इसमें क्या करेंगे बी निकाल लेंगे लिकनिस का गुड़ा कर देंगे 0.012 ये आपका फ्रेंज आ जाएगा गुड़ा करने पर 35 इंटू 0.102 यानि फ्रेंज आएगा आपका 0.42 मीटर क्यूब ठेक एटरेंज ये आपका आया है इतना आपका वेट मोटाल लगेगा अब हमें क्या करना है बेट मोटार को ट्राइब मोटार में कनवर्ट करेंगे क्यों क्योंकि हमें एक है फ्रेंज अब यहां हमने क्या कर रहे हैं निकालना है कि कितना मोटार लगेगा अब हम करते हैं कि मोटार जो होता है हमने जर्नली केतना लेते हैं 1.4 375 लेते हैं फ्रेंस ब्रिक मोटार्ट है केस में इसके लिए जब फ्रेंस हम इन्टू एमरा एड जो फार्मूला होता हुई यह होता है कि बी आप ड्राई 1.4 375 बी आप निट ठीक है फ्रेंस अब यहां पर हमने क्या करते हैं जीक चिह उजाती है फ्रेंस हम लेंगी इसलिए क्योंकि हमारा वं मेटर क्यूब स्ट्ञ्र को बनाने के लिए मतलब वन मीटर क्यूब दीवाल को बनाने के लिए फ्रेंस एप्राक्स 3.33 3 अमिंट क्यो privata के ज़रूरत होती है यहित्यूर की एक ट्रेंद मैं णवियु ठाइट कि जरार्थ है कि कितना 1 मेंट रिवाल बनाने के लिए लेंकि रिक्री 3 meter cube time motor की required होती है इसलिए यहाँ पर जो हम factor का भी multiply करेंगे 1.3 का करते हैं यानि 10 के लिए 3 meter cube ओके friends तो हम जो factor यूज़ करेंगे वहाँ क्या उज़ करेंगे आप 1.3 1.43 भी आप यूज़ कर सकते हैं लेकिन उस समय आपको क्या करना पड़ेगा Kelsey होगी तब क्योंकि value friends निकट कम जादा आने लगेगा तो आप 4 लेकिन जब आप 1.3 friends यूज़ करेंगे तो एकुरेट एंसर आएगा B dry 1.3 आप B net B net आपका friends कितना आया था 1.42 अब उसके बास friends हमें क्या निकालना है इसको quantity of cement एक मेंट क्यों में रहेगा friends तो 1.3 0.42 और उसके बाद friends यहां पर 3 आपर 1 क्योंकि हमें cement निकालना है upon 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 friends 3 एक 4 calculation हम करते है तो आपको किस में निकालना है friends बैग में देखिए आपको पूछा है backs कितने बैग आपके पास calcium नहीं है तो आप 29 का गुड़ा कर सकते हैं या तो 30 का approximation ले सकते हैं जो हम 28.8 का गुड़ा करेंगे friends तो देखिए आपका आपका आप 3.9 bags यानि approach 4 bags जो हमारे पास calcium paper में नहीं हो रहेगा क्योंकि SSCJ का question है तो उससे में 30 bags लेके approximation friends निकाल सकते हैं खीक है accurate answer हमारा क्या होगा 4 bags ओके friends सही है अब आगे हम चलते हैं अगला question देखता हूं the inside wall of the safety tanks is finished आप क्या कर रहे हैं जो हमारी safety माल लीज़े आपका safety tank से friends आप इसको क्या करें inside finishing कर रहे हैं एक तरह से यानि plastering कर रहे हैं उस समय तो 12 mm thick plaster हो रहा है फ्रेंस 1.4 cement motor यूज़ हो रहा है यानि इसमें आप क्या करना है plastering करवाना है और उसके बाद यहां पर cement motor कितने का यूज़ हो रहा है 1 और 4 का ठीक है देखता हूं इसका dimension क्या क्या है 6 meter 4 meter है और उसके बाद 2 meter यह आपका यहां पर हम्हें क्या plaster कीतना करवाना है इधर plaster करवाना है इधर करवाना है आपको इधर इसके अंदर करवाना होगा और इसके अंदर करवाना है ठीक है Inside the wall of satic and finishing with 12 mm thick plaster with इतना है अब हम क्या करते हैं फ्रेंटस की एरिया निकालते हैं जहां जहां हमें क्या करना है वर कराना है फ्रेंटस की इख टिक इतना दो तो एक फ्रेंस इधर आपको कराना होगा, एक इधर कराना है, तो A1, A1, तो हो गया, A1 है, बॉस साइड है, अब इसका बाद A2 हम निकाल लेते हैं, एक इधर, A2, अब इधर A2, तो घ्रेंस हमारा आ जाएगा, दोनों साइड का दो, 4 इंटू, 1 पॉइंट, और कितना है फ्रें मीटर स्कूर, अब फ्रेंस कितना थिकनेस का है, 12 मीटर थिकनेस का है, अब चालीश में हम क्या करेंगे, 12 का गुड़ा कर देंगे, तो हमारा B नेट आफ अफ एरिया निकल जाएगा, 40 इंटू, 0.012, जब बुड़ा करेंगे, 0.48 मीटर क्यूबिक आएगा, ठीक है फ्रेंस, अब इसको हम क्या करते है, ड्राई मोटार में कनवर्ट कर लेते हैं, हमारा काम किसका हो रहा है, फ्रेंस, ब्रीक वर्क का हो रहा है, इसलिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, ब्रीक व ब्रीक वर्क किंग हो रही है, तो हम इसमें क्या लेंगे, वी निट 1.3, 1.4, 375 भी ले सकते हैं फ्रेंस, लेकिन इससे थोड़ा आपका बेलू एप्रॉक्स ज्यादा आएगा, अब कैल्सी रहेगा, तो आप यह यूज करिएगा, बिना कैल्सी का यह लीजिएगा, तो 1. 1.3 into, हमारा जो एरिया आया कितना है, 0.8 मीटर क्यों, अब हम क्वांटिटी आप सीमेंट निकालेंगे, तो 1.3, 0.48, अब इसके बाद फ्रेंस हमारी क्या है, बाइक में निकालना नहीं, मीटर क्यों में, तो 1 upon 3, 1, 4, 5, अब बुड़ा करेंगे फ्रेंस, तो यह उपर व 624 आएगा, अब 5 से डिवाइट करेंगे, 0.1, 1, 1, 1, 2, 5 आएगा, अब 1, 2, 5 के प्राक्स कौन सैंसर रेफ्रेंस, देख लेजिए, यानि इसका हमारा क्या है, अब भी आपसंस आई है, आप यदि 1.4, 3, 7 लेके चलते हैं, तो आपकी बैलू, इसके बजाए 1, 3 आजाती ह तो आप यह भी लगा सकते हैं, इसके ज़्यादा यदि आएगा, 1.45 के ज़्यादा आएगा, तब यह सही होगा, यदि यह कोफिसेंट आप ले रहे हैं, 1.4, 3, 7, 5, तब भी आपका एंसर एप्रोक्समेशन, 1.25 से थोड़ा ज़्यादा, 1.3 आएगा, तब भी हम भी ही आ अपसन मानेंगे, ठीक है?